भारत के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर आई दिवाली। विश्व का सबसे बड़ा निर्यातक बनने की ओर है भारत। चीन को पछाड़कर नया इतिहास रचने वाला है हमारा भारत। अब विकासशील नहीं, विकसित देश बन जाएगा भारत। दोस्तों, जो देश कल तक हर जरूरी सामान के लिए दूसरे देशों पर निर्भर रहता था, जो देश सैन्य हथियारों, खाद्यान्नों और अन्य जरूरी उपकरणों के लिए दूसरे देशों पर भी निर्भर था, अब उस देश ने पूरी दुनिया को चौंका रखा है। जिस देश ने कभी अमेरिका से खाने के लिए गेहूं मंगवाए थे और उस कारण अमेरिका ने भारत को भिखारियों का मुल्क बताया था, आज उसी भारत से अमेरिका खुद गेहूं मंगवाता है। हाल ही में कुछ दिन पहले रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से जब गेहूं संकट आया, तब भारत ने कई देशों को गेहूं का निर्यात किया था। खुद अमेरिका ने भी भारत को गेहूं भेजने का ऑर्डर दिया था। हालाँकि भारत ने उससे पहले ही गेहूं के निर्यात पर रोक लगा दी थी। उधर स्पेस सेक्टर में आप देख रहे हैं कि ब्रिटेन समेत खुद नासा भी आज सस्ते रेट और विश्वसनीयता के चलते ये सभी स्पेस एजेंसियां भारत से अपने सैटेलाइट लॉन्च करवाते हैं। हाल ही में आपने देखा होगा कि भारत ने ब्रिटेन की सैटेलाइट को भी लॉन्च किया था। इसके अलावा भी ISRO के पास स्पेस में लॉन्च करने के लिए कई और देशों के उपग्रहों की लॉन्चिंग के ऑर्डर हैं। वहीं दूसरी ओर आप डिफेंस सेक्टर को लीजिए, भारत आज एडवांस तकनीक के हथियार खुद तैयार कर रहा है जो वर्ल्ड क्लास हैं। गुजरात में इस वक्त डिफेंस एक्सपो चल रहा है, जिसमें इन हथियारों की प्रदर्शनी लगाई जा रही है और इन हथियारों को खरीदने के लिए नाटो सदस्य देश भी लाइन में हैं। ऐसे में आप खुद देख सकते हैं कि भारत किस रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। दोस्तों, इसी फेहरिस्त में विश्व बैंक ने भारत के लिए एक और शानदार खुशखबरी दी है, जिसके बाद आप भी मोदी सरकार के प्रयासों की तारीफ किए बिना नहीं रह पाएंगे। आगे वीडियो में जानते हैं कि भारत किस तरह से चीन जैसे देशों को लगातार पीछे करते हुए नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है। भारत दे रहा है चीन की अर्थव्यवस्था को टक्कर। अब विश्व बैंक ने भारत को दी बड़ी खुशखबरी। दोस्तों, चीन में तगड़े बवाल के बाद भी जिनपिंग को तीसरी बार राष्ट्रपति बनाया गया है और उसके ठीक बाद विश्व बैंक ने चीन को बुरी खबर सुनाई है। विश्व बैंक ने चीन के लिए वित्त वर्ष 2022-23 की विकास दर का अनुमान पहले के 5% से घटाकर 3.2% कर दिया है। 1990 के बाद चीन पहली बार इतनी धीमी गति से बढ़ रहा है। दरअसल दोस्तों, कई तरह के आर्थिक झटकों से चीन की अर्थव्यवस्था प्रभावित हुई है।
इसमें ज़ीरो कोविड नीति से खपत में गिरावट, संपत्ति बाज़ार की लंबी चली मंदी, निर्यात मांग में गिरावट और ताइवान के प्रति उसका आक्रामक रवैया ये प्रमुख कारण हैं चीन की अर्थव्यवस्था के पतन के। इसके कारण चीन के प्रति दुनिया की नकारात्मकता भी बढ़ रही है। परिणाम स्वरूप चीन से होने वाले कारोबार, उत्पादन संबंधी आपूर्ति में कमी आई है और इसका फ़ायदा भारत को मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। दुनिया के कई देश अपनी आपूर्ति श्रृंखलाओं को चीन से दूर करने का प्रयास कर रहे हैं और भारत से संबंध स्थापित कर रहे हैं। भारत चीन का विकल्प बनने की दिशा में तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। इस दिशा में काम करते हुए चीन पर निर्भरता को खत्म करने के लिए भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान त्रिपक्षीय आपूर्ति श्रृंखला बनाने का प्लान कर रहे हैं। विश्व बैंक ने भारत को लेकर कहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था वित्त वर्ष 2022-23 में दुनिया में सबसे ज़्यादा 6.5 प्रतिशत की दर से बढ़ेगी, यानी चीन से लगभग दोगुनी। इस समय भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। इसने वैश्विक मैन्युफैक्चरिंग हब बनने के लिए कई आर्थिक सुधार भी किए हैं। यहाँ सत्तर हज़ार से ज़्यादा स्टार्टअप हैं, जिनमें सौ से अधिक यूनिकॉर्न हैं। डिजिटाइजेशन के क्षेत्र में भारत का डंका। बहुत कम समय में भारत बना मैन्युफैक्चरिंग हब। दोस्तों, भारत डिजिटाइजेशन के क्षेत्र में दुनिया में अग्रणी है। वैश्विक मंदी की चुनौतियों के बीच भी दुनिया भर की कंपनियों ने भारत में अथाह निवेश किया है। चीन में काम कर रही अमेरिका सहित कई यूरोपीय देशों की कई मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ चीन से निकलकर भारत के दरवाजे पर दस्तक दे रही हैं। वहीं भारत का विदेशी मुद्रा भंडार भी करीब 550 अरब डॉलर के स्तर पर दिखाई दे रहा है, जो दुनिया में चौथा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार है। इतना ही नहीं, बल्कि ग्लोबल innovation इंडेक्स 2022 में भारत तेज़ी से ऊपर चढ़ते हुए 40वें स्थान पर आ गया है। ये दिखा रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था मजबूती के किस पायदान पर पहुँच चुकी है। दुनिया भर में तेज़ी से बदलती हुई यह धारणा भी भारत के लिए लाभप्रद है कि भारत गुणवत्तापूर्ण और किफायती उत्पादों के निर्यात के लिहाज से एक बढ़िया प्लेटफॉर्म है। भारत सस्ती लागत और कार्य कौशल के मद्देनजर विनिर्माण में चीन को पीछे छोड़ सकता है। भारत की करीब 50 प्रतिशत आबादी 25 वर्ष से कम उम्र की है और इसकी एक बड़ी संख्या तकनीकी एवं पेशेवर दक्षता से सुसज्जित है। अब देश के कुछ उत्पादक चीन के कच्चे माल का विकल्प बनाने में भी सफल हुए हैं। इस समय वोकल फॉर लोकल को बढ़ावा देने और विदेशी वस्तुओं का उपयोग कम करने के लिए इसे एक मिशन के तौर पर लिया जा रहा है। इसके साथ ही लागत के कम होने से जहाँ सामान की कीमतें कम होंगी, वहीं भारत नया निर्यात प्रतिस्पर्धी देश भी बनेगा। सिर्फ़ इतना ही नहीं, भारत संयुक्त अरब अमीरात और ऑस्ट्रेलिया के साथ एफटीए को मूर्त रूप देने के बाद अब यूरोपीय संघ, ब्रिटेन, कनाडा, खाड़ी सहयोग परिषद के छह देशों, दक्षिण अफ्रीका, अमेरिका और इसराइल के साथ भी इसके लिए बातचीत कर रहा है। कुल मिलाकर आने वाले समय में जब पूरी दुनिया में मंदी का संकट छाया रहेगा, उस वक्त भारत नया इतिहास लिख रहा होगा। जब अमेरिका जैसा देश भी भयंकर मंदी की चपेट में रहेगा, उस वक्त भारत की अर्थव्यवस्था कुलाचे मार रही होंगी। ये हम नहीं बल्कि वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के आंकड़े बता रहे हैं। खैर दोस्तों, आपको इस पूरे मामले पर क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर हमें जरूर बताएं।